यही होता है, यही होता है जब आप जोन के बाहर लड़ रहे होते हो। वो भी ऐसा नहीं कि यार एक आध बंदे होंगे, दो दो टीम के बंदे लड़े पड़े हैं और हर किसी पे ग्रोजा है।
That I got it in me, can't stop what's in me to the top, believe me.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile gameplay video में। अब इसमें मैं आठ आठ बंदों से लगभग एक ही टाइम पे पंगे लेता हूं और ऐसा भी नहीं कि यार एक बार आठ बंदों से पंगा लिया और हो गया काम, नहीं भाई दो दो बार आठ आठ बंदों के बीच घुसे पड़े होते हैं। तो यार आठ बंदे के बीच घुसे हैं, गलत सीन कैसे नहीं होंगे, वो भी दबा के होंगे। खैर फिलहाल जोर जा रखा हूं और एस बारह के मिली है। अब भले ही मेरे को उतरते ही गन मिल जाती है, लेकिन यार जो बंदे साथ उतरे होते हैं वो भगना चालू कर देते हैं, तो मैं उनके पीछे भगना चालू करता हूं।
दिलं.
और थोड़ा सा टाइम बीत चुका था कि नया अपडेट आया और कोई ज्यादा खतरनाक गलत सीन नहीं हुआ मेरे साथ, है ना, लेकिन अब होने वाला है। यहाँ पे हमारे भाई हमको ये एम सात छह दो देते हैं और उस पर ये कनाटेड साइड पेलता हूं मैं, मुझे नहीं पता क्यों। और उसके बाद देखो भाई क्या ही चीजें होंगी। अब ये क्या है और क्यों है भाई, मैं स्कोप खोलता हूं भाई कुछ भी नहीं दिख रहा है, बिल्कुल अंधेरा छा गया है स्कोप के सामने, न जाने कैसे मैं उस बंदे को तुक्का बाजी में पेल देता हूं। अच्छा वो पहले देखा मैंने, फिर स्कोप खोला, यार स्कोप खोल के भैया ढूंढने लगता ना, स्कोप का पता नहीं ये अंधेरा जरूर मिलता मुझे। खैर उसकी पेटी बना दी और कनाटेड साइड को मैं निकाल के किनारे फेंक देता हूँ। पहले दिन बहुत मजा आया यार, लेकिन अब देखो ऐसे लोहा साइड के साथ गलत सीन होंगे लगा के तो फायदा नहीं है ज्यादा। खैर वो दोनों बंदे बस दो ही बंदे थे, उनकी पेटी बनाता हूं और आगे बढ़ता हूं। और अगर ये बंदा एक गोली आसपास भी छुआ देता ना मेरे, मैं सीधा नोक था यहाँ पे। देखो वो लगभग मेरे मुंह के अंदर ही आ चुका था, इतने पास लड़ रहे थे हम। खैर जो भी हो, अपन अभी जिंदा बच गए हैं तो दिक्कत किधर को आ रही है। अब जैसे ही कोई लड़ाई की आवाज सुनता है ना, थर्ड पार्टी के लिए हर एक बंदा तैयार है। ये लोग ऊपर नीचे न जाने कहां कहां से आ रहे हैं, तो मैं भी तैयार हो जाता हूं।
गलत जगह गलत जगह।
अब यहाँ पे मेरे को चालाक बन के मुंह के सामने आने की जरूरत ही नहीं थी इनके, आराम से बैठ के बैंडेज पेलना था। लेकिन यार जोश पूरा था, मेरा टीममेट आगे भगता है तो मैं बोलता हूँ यार कवर फायरिंग देंगे। अब कवर के नाम पे मैं कद्दू नहीं दे पाता, उल्टा नॉक हो जाता हूँ और हमारी परेशानियां और बढ़ जाती है। लेकिन सीन क्या है, इनके भी दो दो बंदे नॉक पड़े हैं। एक तो न जाने कब और कैसे राइट पे पहुंच गया था, उसे तो नॉक करके छोड़ा है और वो रेंगते रेंगते सामने से जा रहा है रिवाइव होने। अब वो बेचारा बंदा न जाने कहां से रेंगते हुए आया, रेंगते तैरते भाई कैसे तैसे करके लगभग पहुंचने ही वाला था अपने टीममेट के पास, भाई पहुंच ही गए थे। वो बंदे कवर देने भी आए सामने, लेकिन देखो मैं था ढीठ और मिट्टी दिल इंसान। मैं देखता हूं अच्छा भाई आप रिवाइव होने जा रहे हो, दे पेटी बन जाती है भाई की। खैर उसका बदला लेने ये दोनों भगते हुए आते हैं। और दोनों की भगते भगते पेटी बन जाती है। अब देखो गर्मियां आ चुकी हैं, लेकिन यार आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, मेरे साथ उल्टे ही सीन होंगे। जुकाम हो चुका है, न जाने क्यों यार, घर पे पंखे चल रहे हैं इधर उधर भाई, ठंडे पानी से नहा रहे लोग, लेकिन मेरे को जुकाम हो चुका है। अब क्या ही कर सकते हैं, हर बार का ही सीन है। खैर जो भी हो, इसी के साथ झोर्ज खाली हो चुका है। अब या तो फिर कैंपर लोग पड़े होंगे जो रैंक दबा के पुश कर रहे हैं, तो उनको हम छोड़ के कहीं और चल देते हैं और बहुत ही जल्द आठ बंदों से लड़ाई होगी। लेकिन उससे पहले हम धड़ पेड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर ई स्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ आपको इसमें सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में होगा। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। और जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बिल्कुल हलवा है यार। पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, न जाने क्या क्या है इसमें, आप किसी से भी पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो अगर आपको इस सब चीज का शौक है, आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
लैग हो रहा है।
और यहाँ पे गाड़ी भर के बंदे आए हैं, तो बहुत ज्यादा दबा के फाइट होगी इधर।
ऊपर है ऊपर है। ऊपर है।
और इधर पे तो मेरे को गोलियों तक ने धोखा दे दिया। सिर्फ 22 गोली लेके घुसता हूं इधर और पता चलता है गोली सारी खाली हो चुकी है। भाई गन बिल्कुल लाल टाइप हो गई थी। खैर मैं एकेएम निकालता हूं और एक ही बंदा बाकी है इनका, जो कि मेरे ख्याल से ऊपर नीचे न जाने किधर ही बैठा है। और जिस हिसाब से ये बंदा यार डट के बैठा है ना, मेरे को बिल्कुल भी नहीं लगता ये रिवाइव देने आने भी वाला था। और मेरे को नेट से पेलने की पूरी पूरी तैयारी थी भाई। ठीक वहीं पे नेट करता है जहां पे पहले मैं खड़ा हुआ था, लेकिन मैं छत पे आता हूं, लेकिन सीन वही होते हैं यार, छत पे जाओ बंदे नीचे पहुंचे होते हैं और नीचे जाओ बंदे छत पे पहुंचे होते हैं। खैर ऊपर नीचे का सीन चलता रहता है और ये फिर से ऊपर भगता है। अब वो भाई दबा के एकेएम तो चलाते हैं, लेकिन किस पे मेरे समझ नहीं आया। मेरे ख्याल से हजार आईक्यू प्री फायर दे रहे होंगे। खैर अभी छत पे ही बैठे हैं भाई। अब यहाँ पे गोलियों की आवाज जोर से आती है। अब देखो जहां पे भी गोलियों की आवाज जोर से आती है ना, वहां पे मेरे जैसे ढीठ किल के लालची भूखे नंगे लोग पहुंच जाते हैं। तो हाँ, एक और स्क्वाड आ चुकी है यहाँ पे, पूरे चार बंदे हैं। और ये लोग यहाँ पे पहुंचते ही बॉटों पे अत्याचार चालू कर देते हैं। एक बॉट की पेटी बना दी
लेफ्ट में भी लौंडा है।
और ये बेचारा बंदा थर्ड पार्टी के चक्कर में अपनी पेटी बना गया। सीन क्या होता है, हमारे भाई यूएमपी बॉट पे चलाते हैं, लेकिन उस बंदे को लगता है कि यार लड़ाई भिड़ गई, घुस जाओ घर के अंदर, अब लॉबी के अंदर जाओ।
लेफ्ट में भी कोई है बे। ये बंदा है। निकल जा नेड है नेड है नेड है।
अब हमारे भाई की नेट से फट के चौदह हो जाती है, लेकिन सीन क्या होता है यार, नेट सिर्फ रोड पे गिरा होता है, कुछ नहीं होता घर पे। और इन लोगों के नेट भी यार बिल्कुल मेरी तरह है, वैसे मेरे से थोड़े ज्यादा ही महंगे होंगे। सारे के सारे नेट ये रोड पे फेंक देते हैं, न जाने क्या सोच के नेट करते हैं। खैर मैं इधर लूटने के लिए आता हूँ, क्योंकि यार देखो पेटियां बनाई थी, लूटना बहुत जरूरी होता है, रुका नहीं जाता। और जब तक मैं लूट रहा होता हूँ ये लोग फायदे में मौका उठा के घर के अंदर तक आ जाते हैं।
और ये वाला बंदा भाई बहुत ही अलग लेवल पे था, न जाने कहां से मोली जला के ला रहा है। मैं स्मोक में देखता हूँ यार आग दिखाई दे रही होती है।
मत रहा।
और इस वाली स्क्वाड का बस एक आखिरी बंदा बाकी है जो कि रोड से खुला भागते हुए आ रहा होता है। और यहाँ पे इस अकेले एक घर के अंदर आठ बंदों से लड़ाई होती है। मैंने जब पहले चार पहले सोचा यार अब दबा के लूटूंगा, गोली गोली सब खत्म हो रखी थी, लेकिन उसके बाद ही ये चार बंदे और आ जाते हैं और आते ही सबसे पहला काम ये बॉट को पेलना करते हैं। तो बॉट का बदला भी हमने अच्छे से ले लिया। वैसे यार अब तो बॉट भी हद से ज्यादा खतरनाक हो चुके हैं। डैमेज भाई अगर आप पे हेलमेट वेस्ट के नाम पे कद्दू कुछ नहीं है ना यार, बंदे का पता नहीं लेकिन बॉट पक्का नॉक कर देगा। खैर वहां आठ बंदे से लड़ लिए, अब दोबारा यहां आएंगे और दोबारा आठ बंदों से लड़ेंगे। दो स्क्वाड होगी यहाँ पे भी।
आ गया तो घर पे आ गया पता नहीं क्या।
और इन लोगों ने चलाई थी फ्लेयर गन, यानी कि महंगी गनें बिल्कुल बिल्कुल हो सकती है इन पे, तो जो भी करना होगा संभल के करना होगा। इसलिए पहले मैं एक सस्ता नेट फेंकता हूं।
ओपी।
किस्मत चमकती है और किस्मत से बंदा ठिल जाता है। और मेरे ख्याल से ये मेरा पहला नेट है इस सीजन का। काफी मैचेस खेल चुका हूं यार, लेकिन आखिरकार जाके कोई नॉक हुआ है मेरे नेट से। मजा टाइप आ गया बिल्कुल ही। और अगर मेरा टीममेट मेरे ख्याल से कवर फायर नहीं देता ना यार, वो ग्रोजा वाला पकड़ के पेटी बना देता मेरी, बहुत डैमेज देता है। और देखो मुझे बस लगा था यार दो बंदे होंगे, लेकिन सीन क्या होता है, एक और स्क्वाड यहीं पहुंची पड़ी होती है।
एक और टीम आ गई यहाँ तो।
और लड़ाई के जोश में आके हम इस कदर बेहोश होते कि यार पता तक नहीं चलता कि जून के बाहर खड़े पड़े हैं हम।
ब्रो गया।
यही होता है, यही होता है जब आप जोन के बाहर लड़ रहे होते हो। वो भी ऐसा नहीं कि यार एक आध बंदे होंगे, दो दो टीम के बंदे लड़े पड़े हैं और हर किसी पे ग्रोजा है, हर कोई ग्रोजा चला रहा है भाई। खैर यहाँ पे हमारे भाई की पेटी बन जाती है। यार मैं रिवाइव दबाता ना तो मैं भी ढिलता और भाई तो वैसे भी ढिल जाते। उस बंदे ने ग्रोजा इतनी देर तक चलाई कि भाई की लगभग पेटी बन गई थी, रिवाइव दबा के भी नहीं बचना था। खैर यहाँ से मैं गाड़ी लेता हूँ और ब्रिज के पार चलने की कोशिश करता हूँ। अब देखो यहाँ पुल के बगल में जोन बना है, यानी कि बंदे आसपास आते ही होंगे। तो मैं पहले यहाँ पेट्रोल पंप पे रुकता हूँ और देखता हूँ कि सीन क्या चल रहे हैं। और जब मैं इधर आ रहा था ना, मुझे पीछे से बंदे भगते हुए दिखते हैं। पहले मुझे लगता है एक ही बंदा होगा, लेकिन अलग ही सीन होते हैं यहाँ। अब मैं बॉटों की तरह गोली काफी चलाता हूँ, लेकिन बस डैमेज दे पाता हूँ। मेरे ख्याल से यार अब तो बॉट भी पेटी बना के चल देते हैं, मैं बस डैमेज दे रहा हूँ। खैर मैं यहाँ सीधा घर के अंदर आता हूँ क्योंकि मुझे पता चलता है एक नहीं दो दो बंदे हैं, दो दो के फुट स्टेप आते हैं। तो पहले मैं एक नेट फेंक देता हूँ। अब 50 नेट में एक बार तुक्का लग गया तो यार इसका मतलब ये नहीं कि सारे नेट से बंदे ठिलेंगे। हाँ सस्ते नेट पे वापस आ चुके हैं हम। और देखो बंदे को, और यार इस डेढ़ आईक्यू गेम प्ले के लिए लाइक ठोकना मत भूलना। मैंने बोला यार ये तो भगते हुए आ रहा है, अगर कहीं ठीपीपी लेके बैठ गया या अगर कहीं सांप बन गया तो दिक्कत हो जाएगी। तो मैं यहीं अंदर पे सांप बनता हूँ, स्कोप को खोलता हूँ, भाई की पाँव पे गोलियां पड़ती हैं और भाई की सीधा पेटी बन जाती है। एक आध गोली में ही काम हो जाता है यार, मेरे ख्याल से उसने हील तक नहीं किया था। खैर उसके बाद मैं ब्रिज पे देखता हूँ, ब्रिज कैंप तो होता नहीं, काफी देर रुकना पड़ता है वहां पे। और उसके बाद देखो अब यहाँ पे जो जोन बनता है ना, वो जोन सांपों के लिए होता है। हर कोई लेटा पड़ा होगा यहाँ पे, मैं तक लेट गया। लेकिन अब जिनसे लड़ाई भिड़ने वाली है ना, वो लेटते नहीं है, वो खड़े होके पेटियां बनाते हैं। अब किसी ने मेरे ख्याल से गलती से फायर का बटन पेल दिया, दो गोली चलती है सिर्फ। तो मैं इधर देखने आता हूँ कि सीन क्या चल रहा है, बैठा कौन है यहाँ पे। अब बैठने का तो मेरे को नहीं पता, लेकिन बंदा भग जरूर रहा होता है, वो भी पूरी जान लगा के।
देखना है पीछे।
अब बंदे ने इतने जोर से हिला दिया भैया कहीं टूट ना गया हो फोन की स्क्रीन यार, मतलब इधर उधर पूरी जान लगा के किया भाई ने, लेकिन पेटी बन गई।
नेड आ गया। ओके।
और यहाँ पे मेरी पेटी बनाने की पूरी पूरी तैयारी थी। एक बंदा नेट करता है, वो खैर अंदर नहीं पहुंचा, और उतने में ही दूसरा बंदा मेरे ख्याल से ए डब्ल्यू एम पटकाता है। खैर उससे भी बच गए, किस्मत पूरा पूरा साथ देती है। अब देखो यार मैं बाहर भी नहीं रह सकता क्योंकि कौन क्या पता पीछे लटा पड़ा हो, वो पेटी बना देगा। तो घर पे बैठ के ही सीन करने होंगे, लड़ाई करनी पड़ेगी। देख रहे हो, मतलब पूरा प्लान बना के रखा है। एक बंदा भग रहा है और दूसरा बंदा न जाने कौन सी महंगी गन चला रहा है पेट से।
चेंज करके मार देना।
अब मैं खिड़की चेंज करके जरूर मारता हूं, लेकिन बंदे ने स्कोप उधर पे भी खोल दिया। बहुत ही जल्दी गोलियां पेलता है। बस यहाँ पे मैं इसलिए जिंदा हूं क्योंकि यार ग्रोजा पड़ी थी, मतलब उसे भी पता नहीं चला होगा यार कितने जल्दी वो नॉक हो गया। खैर यहाँ पे वो बंदा भी नॉक हुआ था, इनका तीसरा बंदा भी यहीं कहीं होगा, और चौथा बंदा वही था यार जो लेफ्ट राइट पूरी जान लगा के कर रहा था, जहां तक मेरा मानना है। खैर अब देखो तीसरे बंदे का तो कद्दू नहीं पता, इतना पता है जून भागना है मुझे। और यहाँ पे कौन सा सांप किधर पे बैठा पड़ा है, किधर पे लेटा पड़ा है, वो उनको ही पता होगा। मेरे ख्याल से उन्हें भी नहीं पता होगा यार, मतलब झाड़ी में मगन लेटे पड़े होंगे सब। तो मैं क्या करता हूँ, मैं मैप में देखता हूँ एक सस्ता सा शैक बाकी है। ऐसे दिन आ गए भाई, सैक सूक में घुस के काम करना पड़ रहा है। खैर सांप से ठिलने से बढ़िया यार सैक में ही घुस जाऊं।
ना मिल गया फिर।
और इधर पे पता चलता है कि यार एक सांप तो ऊपर ही लेटा पड़ा है, लेकिन उसके अलावा भी एक सांप और जिंदा है। और सीन क्या होता है यार, ये तीनों के तीनों सांप एक ही जगह पे, मतलब मेरे ख्याल से अगल बगल लेटे होंगे और खबर तक नहीं होती इन्हें। बस इंतजार कर रहा हूं यार वो शकल दिखाए और मैं गोलियां पेलूं उस पे।
और ये तीनों सांपों को पता चलता है कि यार बाकी बंदे इनके अगल बगल लेटे पड़े हैं, तो वह एक दूसरे की पेटी बना देते हैं। और यार इस मैच में एक और बार मैं डेढ़ आईक्यू नहीं थोड़ा सा महंगा ढाई आईक्यू गेम प्ले करता हूं। देखो कहां लेटा है बंदा।
हो रहा हो रहा हो रहा।
और इसी ढाई आईक्यू गेम प्ले की वजह से यार चिकन चुकन हो जाता है, नहीं तो न जाने किस पे जोन बनता, वो सांप रेंग के कहां पहुंच जाता और क्या पता मेरी पेटी बन जाती। मैं देखता हूं यार गोलियां ऊपर की तरफ चल रही है, मैं पीछे की तरफ भगता हूं। सैक के अंदर रहना यार नेट नूट का खतरा बहुत रहता है। मैं देखता हूं बगल में ही गाड़ी पड़ी है, मैं गाड़ी के अंदर बैठता हूं, सांप साफ दिखाई देता है, गिल्ली सूट होता है बंदे पे, लेकिन यार गाड़ी में बैठने की वजह से बिल्कुल साफ दिखाई देता है वो सांप। तो मैं नीचे उतरता हूँ, सीधा हेडशॉट पेलता हूँ उसके, और भाई भगते हुए आता है। अब देखो हेडशॉट नहीं पेलता ना मैं, तो यार वो रेंगते हुए आता है, जून का डैमेज लेके मस्ती में आता और न जाने कहाँ छुप जाता। खैर आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते मेरे ये डेढ़ और ढाई आईक्यू गेम प्ले और वो ढीठ बेवकूफ़ों की तरह वो जो जोन के बाहर और आठ आठ बंदों से फाइट ली थी यार, उस सब के लिए लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब। और भी ऐसे ही देखो मैं बोलता डेढ़ आईक्यू गेम प्ले, लेकिन यार ये चीज सालों में एक आध बार ही होती है, वो भी बड़ी मुश्किल से। ऐसे ही गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते यार एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और यार मानो या ना मानो मेरी फटके चार हो रही है, जुकाम क्यों रहा है मुझे इस मौसम में, देखता हूँ क्या सीन है। कल मिलते हैं यार, बाय बाय।